Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. आज ब्लॉक थ्री का यूनिट थ्री पढ़ेंगे और इसका नाम है मल्टीलिंग्विज्म एंड कॉग्निशन। मल्टीलिंगुअलिज्म का मतलब होता है एक से ज़्यादा लैंग्वेजेस बोल पाना, और कॉग्निशन मतलब हमारी थिंकिंग प्रोसेस और कॉग्निटिव प्रोसेस जो होती है उससे इसका क्या रिलेशन है। इसके आ, अंदर जो हमने चीज़ें पढ़नी है वो इसके बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, फिर कॉग्निशन से इसका कैसे रिलेशन है, मल्टीलिंग्विज्म और थिंकिंग का क्या आपस में रिलेशन है, फिर सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन के कुछ हाइपोथेसिस है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, और न्यूरल मैकेनिज्म्स के बारे में। इंट्रोडक्शन में इन्होंने ये बताया हुआ है कि कोई भी ह्यूमन बीइंग है उसके अंदर एक नेचुरल पोटेंशियल होता है कि वो एक से ज़्यादा लैंग्वेज बोल पाता है। तो ये बहुत नॉर्मल चीज़ है कि हम एक से ज़्यादा लैंग्वेज यूज़ कर पाते हैं और ये यूनिवर्सल है। यूनिवर्सल मीन्स कहीं पे भी आप किसी को भी, आप कोई भी ह्यूमन बीइंग हो, ऐसा नहीं है कि वो रिस्ट्रिक्टेड है किसी एक लैंग्वेज में, वो एक से ज़्यादा लैंग्वेज नॉर्मली बोलते ही हैं। एक उनकी नेटिव हो जाती है, एक फॉर्मल लैंग्वेज हो जाती है। तो ये एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि एक पर्सन कितनी लैंग्वेज बोल पाता है। ये अपॉर्चुनिटी उसको एनवायरनमेंट देता है। अगर एनवायरनमेंट में एक ही लैंग्वेज यूज़ होती है तो वो एक ही बोलेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि उसके अंदर पोटेंशियल नहीं है। पोटेंशियल उसके अंदर अभी भी है कि वो चार से पांच लैंग्वेज भी बोल सकता है, उससे ज़्यादा भी बोल सकता है। लेकिन ये एनवायरनमेंट के अपॉर्चुनिटीज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितनी लैंग्वेजेस सीख पाता है। चॉम्स्की यहाँ पे कहते हैं कि हर एक लैंग्वेज के बेसिक प्रिंसिपल्स और पैरामीटर्स होते हैं जो यूनिवर्सल ग्रामर की तरह होते हैं। आपको एक लैंग्वेज में समझ में आ जाता है सब्जेक्ट और वर्ब और ऑब्जेक्ट का कैसे रिलेशन होता है, वही चीज़ हर लैंग्वेज में फिर यूज़ होती है। तो ये बहुत एक कॉमन, एक नॉर्मल चीज़ है कि हम एक से ज़्यादा लैंग्वेज बोल पाते हैं। फिर इसमें बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट्स में ये बता रहे हैं कि uh, किसको हम बोलते हैं, ये मल्टीलिंगुअलिज्म किसके लिए हम बोला बोलते हैं, ये वर्ड किसके लिए कहा जाता है। इसका मतलब क्या है, knowledge of more than one language by a person और with in a social group. तो एक से ज़्यादा अगर कोई बोल पा रहा है या फिर उस उस लैंग्वेज में वो लिख पा रहा है, उसको पढ़ पा रहा है, तो उसको हम इस टर्म से डिनोट करते हैं मल्टीलिंगुअलिज्म। अदर टर्म्स भी हैं इसको डिस्क्राइब करने के लिए, बायलिंगुअलिज्म है, पॉलीलिंगुअलिज्म है, प्लूरीलिंगुअलिज्म है। मतलब सबका मतलब यही है कि एक से ज़्यादा लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं। डाइग्लॉसिया है। अब मल्टीलिंगुअलिज्म में भी पर्सनल, ये पर्सनल भी हो सकता है, सोशल भी हो सकता है, इंटर सब्जेक्टिव भी हो सकता है। इसके लिए एक जेनेरिक टर्म जो जनरल टर्म यूज होती है वो होती है पॉलीग्लॉट। पॉली का मतलब है ग्रीक में मैनी और ग्लॉट का मतलब है लैंग्वेजेस। तो कोई एक से ज़्यादा लैंग्वेज अगर बोल पा रहा है तो पॉलीग्लॉट। मोनोलिंगुअल मतलब जो एक ही लैंग्वेज यूज करते हैं वो होते हैं मोनोग्लॉट।
पर्सनल मल्टीलिंगुअलिज्म जैसे हम यहाँ पे पढ़ रहे थे कि ये पर्सनल भी हो सकता है और सोशल भी हो सकता है। तो पर्सनल मल्टीलिंगुअलिज्म का मतलब है knowledge and verbal behaviour of an individual not necessarily shared by the whole community. कि किसी एक पर्सन की अपनी नॉलेज है दो लैंग्वेजेस की, अपना बिहेवियर है दो लैंग्वेजेस में बोलने का, लेकिन ज़रूरी नहीं है वो पूरी उसकी कम्युनिटी उस लैंग्वेज में बोलती है। सोशल मल्टीलिंगुअलिज्म का मतलब है कि पूरी कम्युनिटी या पूरी नेशन या पूरी ट्राइब वो अलग अलग लैंग्वेजेस में बोलती है। इंडिया में जैसे देयर आर 200 लैंग्वेजेस हैं, तो ये सोशल मल्टीलिंगुअलिज्म में आता है। फिर आते हैं स्ट्रक्चर ऑफ मल्टीलिंगुअलिज्म। मल्टीलिंगुअलिज्म में क्या होता है कि uh, एक पॉपुलर बिलीफ है कि जो लैंग्वेज है ना, लोग वो साइमल्टेनियसली सीखते हैं अपने अर्ली चाइल्डहुड में। वो एक साथ दो तीन लैंग्वेज सीख जाते हैं, जैसे कि अपने घर की लैंग्वेज हो गई, मदर टंग हो गई, और एक हो गई फॉर्मल लैंग्वेज जो वो बाहर सुनते हैं। तो अगर कोई पंजाब में है तो वो पंजाबी भी सीखता है प्लस साथ साथ हिंदी भी सीख जाता है। एक ये कॉमन और पॉपुलर बिलीफ है कि ये सारी लैंग्वेजेस साइमल्टेनियसली अर्ली चाइल्डहुड में सीख जाते हैं। A person may be called multilingual if she or he uses her or uh, his or her language on a regular base. Uh, देखो मल्टीलिंगुअल हम किसे कहेंगे, जो दो से दो एक से ज़्यादा लैंग्वेजेस को रेगुलर यूज़ करता हो और जल्दी से स्विच कर पाए, एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज पे स्विच कर पाए जैसे ही ज़रूरत है। सपोज वो ऑफिस में काम कर रहा है, इंडिया की बात कर रही हूँ मैं, ऑफिस में काम करता है कहीं पे और वहाँ वो अपने कोलीग्स के साथ हिंदी में बोल रहा है, लेकिन सडनली अगर कोई सीनियर आता है तो वो सडन एकदम से English में स्विच कर सकता है अपनी लैंग्वेज को, उसको बोलते हैं मल्टी लिंगुअल। ऐसे इसमें और भी टर्म्स हैं मल्टीलिंगुअलिज्म में, दो काइंड भी हैं। काइंड मतलब दो टाइप के लोग हैं, एक है एलीट, एक है नेबरहुड। एलीट मतलब जो लैंग्वेज हम फॉर्मल सेटिंग में यूज़ करते हैं, जैसे स्कूल्स वगैरह में, जैसे English हो गई हमारे केस में। नेबरहुड हो गया जो लैंग्वेज हम अपने नेचुरल सेटिंग से सीखते हैं, जैसे हिंदी हो गई या उसकी घर में रहने वाले लोगों की जो लैंग्वेज हो गई, तो ये नेबरहुड लैंग्वेज हो गई। एलीट लैंग्वेज मतलब जो फॉर्मल लैंग्वेज हो गई। फिर आगे बायलिंगुअलिज्म का भी ये बोल रहे हैं कि दो तरह की होती है, एक होती है एडिटिव, एक होती है सब्ट्रैक्टिव। सब्ट्रैक्टिव एडिटिव का मतलब दोनों लैंग्वेजेस जो हैं वो फुली डेवलप्ड हैं, दोनों बहुत अच्छे से आती हैं, वेल डेवलप्ड हैं, दोनों लैंग्वेजेस पूरी पूरी आती हैं। और सब्ट्रैक्टिव का मतलब एक लैंग्वेज की आपको, जैसे आपने हिंदी आपको नहीं आ रही ठीक से, लेकिन English के वर्ड्स आप बोल लेते हो पूरे, हिंदी आती थी लेकिन English सीखने के बाद हिंदी के कुछ वर्ड्स आपको नहीं आते बोलने, बिकॉज उनकी जगह English ने ले ली है। जैसे मोस्टली इंडियन सेटिंग्स में क्या है, आजकल के टाइम पे कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हम English में ही बोल पाते हैं, हिंदी में नहीं बोल पाते हैं, उसको बोलते हैं सब्सट्रैक्टिव बाइलिंगुइज्म, क्योंकि हम प्योर हिंदी नहीं बोलते हैं।
English को सीखने की वजह से हम हिंदी के प्योर वर्ड जो हैं वो नहीं सीख पाए हैं, इसको सब सब्ट्रैक्टिव बोलते हैं। एडिटिव का मतलब है हिंदी भी आपने प्योरली बोल रहे हो, English भी, या जो भी लैंग्वेज आप बोल रहे हो। Researchers have also distinguished between simultaneous bilingualism and sequential bilingualism. Simultaneous मतलब आप एक साथ सीख रहे हो दोनों चीजें, सिक्वेंशियल मतलब पहले एक चीज सीखी फिर दूसरी सीखी। तो घर में दो लैंग्वेजेस जो बोली जा रही हैं, हिंदी पंजाबी या हिंदी कोई और, वो आप एक साथ सीख रहे हो, लेकिन जब आप स्कूल जाते हो उसके बाद आप English भी सीखते हो तो वो सीक्वेंशियल हो गया। ये कह रहे हैं कि सोसाइटीज में मल्टीलिंगुअलिज्म इसलिए है क्योंकि माइनॉरिटी ग्रुप्स भी रहते हैं। हमारे इंडिया में ही देख लो चाहे, मल्टीलिंगुअलिज्म क्यों है, क्योंकि यहाँ पे माइनॉरिटी ग्रुप्स भी हैं, मेजॉरिटी ग्रुप्स भी हैं, इतने सारे लोग एक साथ रहते हैं, अलग-अलग कल्चर के लोग हैं, अलग-अलग लैंग्वेज बोलते हैं, इस वजह से मल्टीलिंगुअलिज्म आता है। अभी जैसे इन्होंने आगे इंडिया का ही एग्जाम्पल दिया हुआ है कि इंडिया में ये तो बहुत ही ह्यूज है, मल्टीलिंगुअलिज्म बहुत ह्यूज है। यहाँ पे sixteen twenty, one thousand six hundred and twenty mother tongue है and two hundred is, two hundred languages हैं। तो माइनॉरिटी ग्रुप्स भी हैं, मेजॉरिटी भी है, तो ये सारे अब स्पेशली कुछ cities like Mumbai and New Delhi, इनमें तो आपको हर तरह के हर लैंग्वेज के लोग मिलेंगे। तो यहाँ पे जो बच्चा है वो एक से एक क्या मतलब तीन से ज़्यादा लैंग्वेजेस में एक्सपोज हो जाता है। एक उसकी अपनी मदर टंग होती है, एक कॉमनली जो स्पीक स्पोकन लैंग्वेज है, जैसे दिल्ली के केस में मैं बता रही हूँ कि हिंदी एक हो जाती है, पंजाबी तो एक कॉमन है बहुत ज़्यादा यहाँ पे, और English भी हो जाती है क्योंकि यहाँ पे फॉर्मल लैंग्वेज English होती है, प्लस अगर एक एक्स्ट्रा कोई यूज़ हो रही है तो मिनिमम थ्री लैंग्वेज फोर लैंग्वेजेस ऐसी मेट्रो सिटीज़ में बहुत ज़्यादा कॉमन है। उसके बाद मल्टीलिंगुअलिज्म एंड कॉग्निशन का आपस में क्या रिलेशन है, मतलब relation between language and their users. तो a state of multilingualism may be achieve naturally when a person grows up with two parents speaking different language. तो नेचुरली हमें कैसे आती है ये चीज़ें, जैसे सपोज घर में दो पेरेंट्स अलग-अलग लैंग्वेज बोल रहे हैं, या ग्रैंड पेरेंट्स पुरानी अ, अपनी नेटिव लैंग्वेज बोल रहे हैं और पेरेंट्स जो है वो कंटेम्प्रेरी लैंग्वेज बोल रहे हैं, तो वो बच्चे दोनों लैंग्वेज सीख जाते हैं। या सिबलिंग्स आपस में अलग लैंग्वेज में बात करते हैं पर पेरेंट्स से अलग, ऐसे बहुत होता है आजकल कि पेरेंट्स अलग लैंग्वेज में बात करते हैं और सिबलिंग आपस में कॉमन English या हिंदी इस तरीके से बात कर रहे होते हैं। इंडियन कॉन्टेक्स्ट की बात हो रही है। तो कुछ चीज़ें तो अब जैसे इमिग्रेशन भी बहुत हो रही है, लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो वहाँ जाके वो अपनी लेटर लाइफ में एक्वायर कर लेते हैं। इन सब फैक्टर्स की वजह से मल्टीलिंगुअलिज्म होता है।
इसमें तीन इश्यूज इन्होंने डिस्कस करे हैं, इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। पहला ये है कि कोड स्विचिंग। कोड स्विचिंग का मतलब है सडनली हम अपने लैंग्वेज को चेंज कर लेते हैं कुछ बोलते बोलते। जैसे हम कोई वर्ड बोलने लगे और हम बोलते बोलते सडनली English में आ गए, that is called code switching. तो ये बहुत फास्ट होता है बाइलिंगुअल्स में, उनके अंदर ये कैपेबिलिटीज़ बहुत अच्छी होती है। जैसे इसके ऊपर स्टडीज़ भी करी हुई है, अ, उनसे जो मोनोलिंगुअल होते हैं, जो सिंगल लैंग्वेज बोलते हैं, और जो बाइलिंगुअल होते हैं, इन दोनों से ही एक क्रॉसवर्ड पजल जो था वो सॉल्व करवाया था। उस पजल में बहुत सारे ऐसे वर्ड्स थे जो छुपे हुए थे, उनको ढूँढने थे। तो पहले तो उनको अपनी अपनी लैंग्वेज में ढूँढने के लिए बोला, जैसे कि अगर वो दोनों हिंदी इंडिया के हैं तो उनको बोला हिंदी लैंग्वेज में ढूंढो, हिंदू हैं सपोज, हिंदी लैंग्वेज में उनको बोला वर्ड्स ढूंढो, उन्होंने ढूंढे, लेकिन दोनों ने बराबर टाइम लिया। लेकिन जब उनको बोला कि इसमें English वर्ड्स भी छुपे हुए हैं कहीं पे, तो ये देखा गया कि बाइलिंगुअल्स बहुत फास्ट थे इस चीज़ में, उन्होंने हिंदी और English दोनों वर्ड्स बहुत जल्दी ढूंढ लिए। तो मतलब यहाँ पे ये बता रहे हैं कि बाइलिंगुअल्स के अंदर ना ये एक, अ, एडवांटेज हो जाती है कि वो दोनों लैंग्वेजेस के वर्ड्स बहुत जल्दी पहचान लेते हैं, रिकॉग्नाइज कर लेते हैं। तो इस तरीके से कोड स्विचिंग इजीली कर पाते हैं वो। फिर दूसरी चीज़ है, अ, treatment of lexical content. Lexical मतलब वर्ड्स कैसे यूज करने हैं और सिमेंटिक नॉलेज का मतलब है मीनिंग कैसे रखना है। तो, अ, यहाँ पे कह रहे हैं कि जो म-, मल्टीलिंगुअल होते हैं, जो बाइलिंगुअल होते हैं, वो किस तरीके से वर्ड्स का यूज़ करते हैं या किस तरीके से मीनिंग एक्सप्रेस करते हैं। तो यहाँ पे दो थ्योरीज हैं। पहली थ्योरी ये बोलती है semantic processing of a word in one language should facilitate memory for the word in other language. मतलब अगर आप एक वर्ड का मीनिंग एक लैंग्वेज में बोलते हो तो उसका आपकी मेमोरी में दूसरी लैंग्वेज का भी मीनिंग फैसिलिटेट हो जाता है। मतलब आपको सडनली ये भी याद आ जाता है कि दूसरी लैंग्वेज में उसको क्या बोलते हैं। तो translating a word presented in a categorised list into another language, तो उससे क्या होगा, आपकी मेमोरी उस वर्ड की फैसिलिटेट हो जाएगी। सेकंड थ्योरी ये कहती है कि ऐसा कोई फैसिलिटेशन नहीं होता। कहने का मतलब है एक थ्योरी ये कह रही है जिसको हम बोलते हैं concept mediation. Concept mediation theory ये कहती है कि जब हम एक वर्ड को English में सुनते हैं और जब हम उसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं, मैं आपको हिंदी English का एग्जांपल दे रही हूँ, ये कोई भी लैंग्वेज हो सकती है। तो जो हम वर्ड ट्रांसलेट कर रहे हैं एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में, तो उससे उसकी जो स्टोर्ड मेमोरी है वो फैसिलिटेट हो जाती है। उसको सडनली अपनी, अ, मेमोरी से याद आ जाता है कि उसको दूसरी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं। This is concept mediation. <clears throat> तीसरा पॉइंट ये कह रहा है language familiarity influences a person's ability to correctly identify another person voice. कहने का मतलब ये है कि जिनको सिर्फ हिंदी आती है, टेकिंग एग्जाम्पल हिंदी आती है और मैं हिंदी में बोल रही हूँ तो वो मेरी आवाज़ पहचान लेंगे, लेकिन if I am speaking in English तो वो मेरी आवाज़ नहीं पहचान पाएंगे। बट अगर किसी को हिंदी और English दोनों आती है तो मैं चाहे हिंदी में बोलूँ चाहे मैं English में बोलूँ, मेरे दोनों केसेस में वो मेरी आवाज़ पहचान लेंगे। तो जिसको अगर जो लैंग्वेज आती है वो उस केस में उस सामने वाले पर्सन की जो स्पीच दे रहा है उसकी आवाज़ पहचानने में उनको आसानी रहती है, जिस लैंग्वेज में वो जानते हैं कि वो क्या बोल रहा है। अब ये जो रूल गवर्न्ड लैंग्वेज चॉइस का मतलब है कि ये किसकी चॉइस होती है कि कौन सी लैंग्वेज में हमें बोलना है। आपको दो लैंग्वेजेस आती हैं या तीन आती है तो आप कैसे चूज़ करते हो कि आपको किस लैंग्वेज में बात करनी है। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि हम बहुत चीज़ों को इसमें कंसीडर करते हैं। हम ये देखते हैं कि हम प्राइवेटली बोल रहे हैं या पब्लिकली बोल रहे हैं। अगर हम प्राइवेट बात कर रहे हैं, कैजुअल बात कर रहे हैं, घर में बोल रहे हैं, दोस्तों के साथ बोल रहे हैं या लेजर एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो हम अपनी कॉमन लैंग्वेज या जो नेटिव लैंग्वेज है या एक इनफॉर्मल लैंग्वेज है उसे यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हम फॉर्मल सेटिंग में बैठे हैं, स्कूल में हैं, ऑफिस में हैं, तो हम फॉर्मल लैंग्वेज का यूज़ करते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि हम प्राइवेट जगह पे हैं या पब्लिक जगह पे हैं, तो उस पर डिपेंड करता है। मिक्सिंग का भी एक रूल है कि कहाँ पे हमें लैंग्वेज मिक्स करनी है। जैसे कई बार लोग दो लैंग्वेजेस का यूज़ करते हैं। सपोज मैं आपको अभी पढ़ा रही हूँ तो I am using two languages, मैं हिंदी भी English भी बीच बीच में बोल रही हूँ। तो ये जो स्विचिंग ऑफ होती है ये कैसे करी जाती है, इसमें क्या रूल है, क्या इसका कोई रूल है या जस्ट एक अपनी प्रेफरेंसेस के वजह से हम बोलते हैं ऐसा। The first case, the language that is used, that is not used is switched off. इसमें क्या होता है, पहली बात ये देखा जाता है कि जो लैंग्वेज यहाँ पे नहीं यूज़ हो रही है, जैसे सपोज आप कोई जगह, कोई ऐसी सिटी में गए जहाँ पे English लैंग्वेज इतनी यूज़ नहीं होती है, आप क्या कोशिश करोगे कि आप उसको यूज़ ना करो। तो ये देखा जाता है कि उस जगह पे कौन सी लैंग्वेज यूज़ हो रही है। दूसरा रीज़न क्या होता है, speakers whole repertoire is activated. मतलब स्पीकर जो है उसकी क्या रेपुटेशन है, जिससे वो बात कर रहा है उन लोगों की क्या रेपुटेशन है, कितनी फॉर्मेलिटी है सिचुएशन में, कितनी कैजुअलिटी है, इन चीज़ों पे डिपेंड करता है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप अपने बॉस से बात कर रहे हो, आपको पता है उसकी अपनी एक रेपेटॉयर है, उसके सामने आपकी भी एक रेपुटेशन है, रेपुटेशन है, तो आप उस केस में चूज़ करोगे कि कौन सी लैंग्वेज मैं यूज़ करूँ कि मेरी एक वो जो रेपुटेशन है वो बनी रहे। तो इसमें भी कोई रूल नहीं है, बट हम सिचुएशन देखते हैं।
Then comes multilingualism and thinking. अब यहाँ पे भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि क्या जो ज़्यादा लैंग्वेजेस बोल पाते हैं तो वो सोच भी ज़्यादा लैंग्वेजेस में पाते हैं, मतलब person can speak and think in two और मोर लैंग्वेजेस। मतलब जैसे अगर दो लैंग्वेज आते हैं तो हम दोनों लैंग्वेजेस में सोचते हैं, या हम अलग-अलग सोचते हैं, या कैसे सोचते हैं, हम बोलने से पहले हिंदी में सोचते हैं, English में, हमारी थिंकिंग कैसी होती है। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं it appears that additive form results in increase thinking ability. मतलब अगर हमारे अंदर दोनों लैंग्वेजेस हैं जो हमें आती हैं और हमें दोनों लैंग्वेजेस वेल डेवलप्ड है, मतलब हमें दोनों लैंग्वेजेस पूरी पूरी आती हैं, तो इससे हमारी थिंकिंग एबिलिटी इंक्रीज होती है, क्योंकि हम उन वर्ड्स को अलग-अलग सिचुएशन में, अ, सूटेबली अप्लाई कर सकते हैं या हम उनको अलग-अलग तरीके से परसीव कर सकते हैं। दूसरा ये कह रहे हैं अगर सब्ट्रैक्टिव है, यानी कि हमें एक लैंग्वेज की वजह से दूसरी नहीं आती है पूरी, तो थिंकिंग एबिलिटी डिक्रीज हो जाती है, क्योंकि हम फिर एक ही लैंग्वेज में ज़्यादा सोचते हैं। अ, इसके आगे अब इसमें कुछ स्टडी करी है जिसकी हमें इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। अदर बेनिफिट्स पे चलते हैं। अदर बेनिफिट्स क्या होते हैं, अ, किस चीज़ के, मल्टीलिंगुअलिज्म के। मल्टीलिंगुअलिज्म के कुछ बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि हैव अ कीनर अवेयरनेस। जिनको एक से ज़्यादा लैंग्वेज आती है उनको एक, अ, ये माना जाता है कि उनको, अ, अवेयरनेस ज़्यादा होती है सीखने की और उनकी परसेप्शन ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि ऑब्वियसली उनको ज़्यादा लैंग्वेजेस आती हैं तो वो ज़्यादा अलग-अलग तरीके से चीज़ों को परसीव कर पाते हैं। Foreign language learning enables children's understanding of how language itself works and their ability to manipulate language. ज़्यादा लैंग्वेजेस सीखने से हमें मैनिपुलेट करनी भी आती है लैंग्वेज जल्दी से। <clears throat> Uh, be consistently better able to deal with distractions. हम डिस्ट्रैक्शन से जल्दी डील कर पाते हैं क्योंकि इससे हमारी मेंटल डेक्सटेरिटी बेटर होती है। We have a better ear for listening. हम, uh, बहुत अच्छे से सुन भी लेते हैं, हमारी लिसनिंग भी बेटर हो जाती है, मेमोरी शार्पर हो जाती है। Develop not only better verbal but also spatial abilities. तो स्पेशल एबिलिटीज़ भी डेवलप होती हैं। ये ऐसा मतलब ये सारा प्रूवन है कि हमें अगर एक से ज़्यादा लैंग्वेज आती है तो हमारे अंदर ये सब एबिलिटीज़ डेवलप हो जाती हैं। कॉग्निटिव फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है, हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग अच्छी हो जाती है, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स बढ़ जाते हैं। अब better conceptual development, creativity. Multilingual या बायलिंगुअल होते हैं वो बहुत जल्दी अपने थॉट पैटर्न स्विच कर लेते हैं, उनके फ्लेक्सिबल होती है उनकी थिंकिंग, वो ज़्यादा अच्छा लैंग्वेज टेस्ट में बहुत अच्छा कर लेते हैं और उनके एक्स-, उनके अंदर एक्स्ट्रा स्किल्स होते हैं लैंग्वेज यूज़ के। तो ये सारे बेनिफिट्स हैं मल्टीलिंगुअलिज्म के। Acquisition of a second language में ये बोल रहे हैं कि, अ, जो सेकंड लैंग्वेज होती है वो कैसे हम एक्वायर करते हैं, कैसे सीखते हैं। तो एक तो एक होता है पैसिव एक्सपोजर कि घर में आप सुन सुन के सीख गए हो, और एक होता है एक्टिव एक्सपोजर, मतलब एक्टिव होता है मतलब आप स्पेशली सीख रहे हो क्योंकि आपको उसको यूज़ करना है आगे जाके।
तो आ, कुछ चीज़ें हम घर में सीख जाते हैं, हम फोकस भी नहीं करते फिर भी हमें समझ में आ जाती है, वो पैसिव होता है क्योंकि हम वो सुन सुन के सीख जाते हैं। और कुछ चीज़ें होती हैं जिसकी हम वोकेबलरी, कॉम्प्रिहेंशन हम ये स्पेशली सीखते हैं, जैसे English में वोकेबलरी लर्न करना, कॉम्प्रिहेंशन, फ्लुएंसी, क्योंकि हमें वो यूज़ करनी है अपने फॉर्मल एरियाज़ में। एडल्ट्स को थोड़ा सा मुश्किल होता है लैंग्वेज दूसरी सीखना क्योंकि उनके अंदर अपनी नेटिव लैंग्वेज बहुत डोमिनेंट होती है। बाकी लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस जैसे कि वो बोलते हैं चॉम्स्की कि लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होती है सबके अंदर, लेकिन दूसरे से इंटरेक्ट करना एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट वो है, इसका कॉन्सेप्ट है। जब तक हम इंटरेक्ट नहीं करेंगे दूसरों से, हमारे अंदर जो लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस है वो भी काम नहीं आएगी जब तक हम अपने कॉम्पिटेंट मेंबर्स से इंटरेक्ट नहीं करेंगे, अपने कम्युनिटी के कॉम्पिटेंट मेंबर्स के साथ हम इंटरेक्ट नहीं करेंगे। इसके अंदर दो हाइपोथेसिस हमने जो पढ़ने हैं वो है single system versus dual system. Single system hypothesis कह रहा है कि two or more languages are represented in just one system और ब्रेन रीजन, मतलब हमारे ब्रेन के एक ही ऐसा एरिया है जहाँ पे सारी लैंग्वेजेस स्टोर होती हैं। डुअल सिस्टम हाइपोथेसिस कह रहा है कि two different languages are represented somehow in separate systems of mind, मतलब हमारे माइंड के ब्रेन के अलग अलग पार्ट्स हैं जहाँ पे अलग अलग लैंग्वेजेस स्टोर होती हैं। मतलब हिंदी अगर आपको आती है तो वो ब्रेन का अलग एरिया यूज़ होगा, English आती है तो वो ब्रेन का अलग एरिया यूज़ होगा। तो इसके लिए कौन एम आर आई और इस तरह की चीज़ें यूज़ करी गई हैं, स्टडीज़ करी गई हैं इस चीज़ को देखने के लिए। पर इन द एंड यही आ, पता चला है कि अलग अलग नहीं है, it is only one particular area that is responsible for any kind of language. And then we come to neural mechanism of multilinguals. Neural mechanism मतलब किस तरह के न्यूरल नेटवर्क होते हैं उनके ब्रेन में जो एक से ज़्यादा लैंग्वेजेस बोलते हैं। तो इसके लिए इन्होंने जो यूज़ करा है न्यूरोसाइंस का, फंक्शनल मैग्नेटिक मैग्नेटिक रेजोनेंस का, F M R I, functional magnetic resonance imaging का। तो इस इसमें हम ये पढ़ते हैं कि क्या दूसरे ज़्यादा लैंग्वेज जानने वाले लोगों के न्यूरल नेटवर्क अलग होते हैं उनसे जो कम लैंग्वेज बोलते हैं। So early bilingual seems to build up a network insufficiently adaptable to allow the integration of later acquired languages. Late bilinguals have to establish a new neural areas to guarantee development of their late. जो अर्ली बाइलिंगुअल्स होते हैं जो बचपन से ही सीखना शुरू कर देते हैं दो अलग अलग लैंग्वेजेस, उनके न्यूरल नेटवर्क उसी तरीके से बने होते हैं कि वो दोनों लैंग्वेजेस को उसी में एडजस्ट कर लेते हैं। लेकिन अगर हम बाद में बड़े होकर कोई लैंग्वेज सीखते हैं तो उसके लिए हमें स्पेशल जो हमारे ब्रेन में नए तरीके के न्यूरल नेटवर्क्स बनते हैं, तो ये आ, पता चलता है उससे एफ एम आर आई से। आपका ये यूनिट यहाँ पे ख़त्म हो गया है। अब यूनिट फोर रहता है ब्लॉक थ्री का, जो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thanks for watching.